ओ हो हो प्रोमो निकल के सावने आ चुके सच में मनारा चोपड़ा की सलवान खान तगड़ी वाली पलाष्ट हुए हैं मनारा चोपड़ा पर और बोले हैं कि भाया बच्चे होने का टाइम निकल चुका है बच्चो जैसी हरकते तुम कर रही हो मैं बहुत यादा अपसेट हूँ तुम से तुम ऐसी चीजे कर रही हो मुनावर से पूछते कि मुनावर ऐसा तुमने क्या दुनिया में देखा है क्या ऐसा पहला कभी देखा है तो वो ना बोलते नजर आ रहे हैं तो मतलब खूब फटे है सलमान खान और इसकी अपडेट मै बजा लड़ जाती हो और जाकर मुनावर तुम बहाँ पर मनाते हो उसको उसके बाद शोकिंग चीज सलमान खान बोलते है कि मुनावर यापर तुम मनाने मच जाओ तुम सब उसके पीछे मच जाओ क्योंकि वो तु सिर्फ गेम के लिए कर रही है वो गेम खेल रही है जी ह में क्या होगा कि सल्मान खान वो अच्छी तरीके से यहां पर प्यार से समझाने वाले देगो प्रोमो में क्या होता है कि हमें कुछ अलग दिखाया जाता है है ना पीछे पिर सलमान कान सोफ्ट हो जाते हैं वो फिर प्यार से बोल देगी यार तुमारे अंदर वो potential है जो हमें दिखता है बाहर से तो तुम उसे अच्छे तरीके से use करो तुम अच्छे सी खेलो तुम कहीना के पीछे से बैठ कर बाते करती हो ये सब करने के सिवाए तुम कहीना कई गेम खेलो तुम अपने ही दोस्तों के साथ गलत मत करो तो ये चीजे है वो कहते हो नजर आ रहे हैं और मुनावर को भी बोल देते हैं कि भाया किसी को संभालने की यह पर जुरुरत नहीं है हर कोई यहाँ पर गेम खेल रहा है तो आप क्या बोलेगे मनारा चोपड़ा की कलास लगी है भले ही प्यार वाली लगी है प्यार से हर बार समझाते है लेकिन लगी है और सलमान खान ये चीज बोल कर की भाया मैंने तुमसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया था तो इससे लग रहा है कि सलमान खान कहीना कहीन मनारा चोपड़ा को सपोर्ट करते है और उनको भी लग रहा है कि यार ये चीज़े कहीना कहीना कहीन होर ये मनारा कर रही है मुझे ऐसा लगा नहीं था कि वो ऐसा करेगी फिलाल आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कोमेंट बोक्स में जुरूर बताईएगा और अरुन है वो कहीना की टास्क जीच चुके है और उन्होंने बड़े ही दिमाग से खेला है क्योंको पता था कि भाईया मुझसे कम वोट जिसे मिल रहे है है सना और सना घर से बेगर हो सकती है तो अगले हपते मैं इस इम्मुनिटी का यूज कर सकता हूँ चलिए आप क्या बोलेगे मनारा चोपड़ा की क्लास लगिए मिलते हैं कुछी देर में बिग बोस 17 की नहीं और बड़ी ब्रेट के साथ